Hello friends, welcome my channel JMS study point. आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं म्यूज़िक का मॉडल पेपर 2024 का, जिसमें 70 Objective हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन, तीन ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो तीन ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो तीन होती हैं। एक का आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो नंबर क्वेश्चन है, राग मालकौंस किस थाट के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, भैरवी। भैरवी के अंतर्गत आता है। तीन, तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है, मियां तानसेन ने किस राग की रचना की? मियां तानसेन ने किस राग की रचना की? तो मियां तानसेन ने मियां मल्हार की रचना की। और भी राग हैं मियां तानसेन के, जैसे दरबारी, तोड़ी, मियां की मल्हार, मियां की सारंग। तो इसमें से कोई पूछे तो आपको पता होना चाहिए। तो तीन नंबर क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा, मियां का मल्हार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर। चार नंबर क्वेश्चन है, राग काफी का गायन समय क्या है? राग काफी का गायन समय क्या है? रात्रि काल, रात में। चार नंबर क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा, रात्रि काल। पांच नंबर क्वेश्चन है, माय म्यूजिक माय लाइफ के लेखक कौन थे? तो माय म्यूजिक माय लाइफ के लेखक रविशंकर थे। माय म्यूजिक माय लाइफ एक आत्मकथा है। तो पांच नंबर क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छह नंबर, गिरिजा देवी किस गायकी के लिए प्रसिद्ध हैं? तो किस गायकी के लिए प्रसिद्ध हैं? तो ठुमरी गायकी के लिए प्रसिद्ध है। छह नंबर क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा, ठुमरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर क्वेश्चन है, तीन ताल में कितने विभाग हैं? तो तीन ताल यह कुल सोलह मात्राओं का ताल है, जिसमें चार चार मात्राओं के चार विभाग होते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? चार, आंसर ए। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राग भैरव का वादी स्वर क्या है?
आठ नंबर क्वेश्चन है, राग भैरव का वादी स्वर क्या है? तो राग भैरव का वादी स्वर क्या है? ध है। अगर पूछे राग भैरव का संवादी स्वर क्या है तो रे होगा। आठ नंबर क्वेश्चन का आंसर बी, ध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन, कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो आठ मात्राएं होती हैं। आंसर सी हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है, राग भैरव किस थाट से उत्पन्न हुआ है? तो राग भैरव किस थाट से उत्पन्न हुआ है? तो भैरव से उत्पन्न हुआ है। आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर बी। राग यमन का थाट क्या है? तो राग यमन का थाट क्या है? तो कल्याण है। आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर ए। कर्मिक पुस्तक मालिका के लेखक कौन है? तो कौन है? विष्णु नारायण भातखंडे, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे। आंसर ए हो जाएगा बारह का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर, निम्न में किस ताल में दस मात्राएं होती हैं? निम्न में किस ताल में दस मात्राएं होती हैं? तो झपताल में दस मात्राएं होती हैं। आंसर सी हो जाएगा इसका तेरह का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग देश किस थाट के अंतर्गत आता है? राग देश किस थाट के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, खमाज थाट के अंतर्गत आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रूपक ताल के किस मात्रा पर खाली होती है? रूपक ताल के किस मात्रा पर खाली होती है? तो एक पर खाली होती है। आंसर बी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर बी, एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर, देखते हैं सोलह नंबर। सोलह नंबर क्वेश्चन है, राग विहाग का संवादी स्वर क्या है? तो संवादी स्वर क्या है? तो नी है। अगर पूछता वादी स्वर क्या है तो ग होता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, नी। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, चाल ताल चौताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो कितनी मात्राएं होती हैं? तो, तो इसका आंसर आप बताइएगा क्या होगा इसका आंसर कमेंट में। मुझे पता है आपको पता होगा इसका आंसर। तो ये आपके लिए क्वेश्चन था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अठारह नंबर।
ध्रुपद में किस ताल का प्रयोग होता है? तो इसका आंसर बी हो जाएगा चौताल में। और भी ताल हैं जैसे सुल, तिरवा, ब्राह ताल और एक्सेट्रा। तो इसका आंसर बी हो जाएगा चौताल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों मध्य लगते हैं? तो यमन। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा प्रातःकालीन राग है? कौन सा प्रातःकालीन राग है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, अल्हया बिलावल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इक्कीस नंबर, श्रुतियों की संख्या कितनी है? तो श्रुतियों की संख्या कितनी है? तो श्रुतियों की संख्या बाईस है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राग भूपाली की जाति कौन सी है? राग भूपाली की जाति कौन सी है? तो इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा क्या होगा। मुझे आशा है कि आप बता देंगे इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन, कौन सा राग प्रातःकालीन नहीं है? कौन सा राग प्रातःकालीन नहीं है? तो विहाग, विहाग राग प्रातःकालीन राग नहीं है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौबीस नंबर क्वेश्चन है, अल्हया बिलावल का संवादी स्वर क्या है? तो संवादी स्वर क्या है? गौ। अगर पूछता वादी स्वर क्या है तो ध होता। तो इसका आंसर बी हो जाएगा गौ। चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी, गौ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन का संवादी स्वर क्या है? तो राग यमन का संवादी स्वर क्या है? नी। आंसर बी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी ताल जोड़ी समान मात्राओं की है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, एक ताल चार ताल। ठीक है, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आंसर डी, एक ताल चार ताल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्रुपद विकास किस शैली से हुआ? ध्रुपद का विकास किस शैली से हुआ? तो प्रबंध। आंसर बी हो जाएगा प्रबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उनतीस नंबर। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, सारंगी वादन किससे किया जाता है? तो लकड़ी का टुकड़ा। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीस नंबर क्वेश्चन है, तीन ताल और कहरवा ताल में कितनी मात्राओं का अंतर है? तो तीन ताल में सोलह मात्राएं होती हैं और कहरवा ताल में आठ, तो कितनी मात्राओं का अंतर है? तो आठ मात्राओं का अंतर है, आठ आठ सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहू किस प्रदेश का लोक नृत्य है? बिहू किस प्रदेश का लोक नृत्य है? तो असम राज्य का। आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का answer C. Thirty two number question है, पतक के कितने प्रकार हैं? तो कितने प्रकार हैं? तो तीन प्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राग संपूर्ण जाति का नहीं है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कौन सा राग संपूर्ण जाति का नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आप बताइएगा कमेंट में क्या होगा। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, विकृत स्वर कितने होते हैं? विकृत स्वर कितने होते हैं? तो कितने होते हैं? तो पांच होते हैं। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का आंसर डी, पांच। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं, राग मालकौंस की जाति क्या है? तो ओडो ओडो, आंसर बी हो जाएगा थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, thirty six number question. Thirty six number question है, षाडव जाति के रागों में स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो सात होती है। आंसर सी हो जाएगा। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, सात। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, ध्रुपद की कितनी वाणियां हैं? ध्रुपद की कितनी वाणियां हैं? तो चार वाणियां हैं। आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर हैं? कितने स्वर हैं? तो शुद्ध स्वर सात होते हैं और कोमल स्वर चार और एक तीव्र स्वर, तो हो गए बारह। शुद्ध स्वर सात, कोमल स्वर चार और एक तीव्र स्वर, तो बारह। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, इनमें से कौन सा अनवद्य वाद्य है? तो तबला। आंसर डी हो जाएगा इसका, तबला। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का आंसर डी, तबला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कोमल स्वर कितने होते हैं? आपने ऊपर ही पढ़ा, कोमल स्वर कितने होते हैं? चार होते हैं। इसका आंसर क्या होगा? ए, चार। अगला क्वेश्चन देखें। राग यमन का गायन समय क्या है? राग यमन का गायन समय क्या है? तो सायंकाल है। इसका आंसर सी हो जाएगा, सायंकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ताल झपताल में कितनी खाली है? ताल झपताल में कितनी खाली है? तो कितनी खाली है? तो एक खाली है। आंसर सी हो जाएगा। 42 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, एक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लय के कितने प्रकार होते हैं? लय के कितने प्रकार होते हैं? ये तो आपको पता ही होगा, तीन प्रकार होते हैं। 43 नंबर क्वेश्चन का आंसर बी, तीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 44 नंबर क्वेश्चन, पंडित रामचतुर मल्लिक क्या गाते थे? क्या गाते थे? क्या गाते थे? ध्रुपद गाते थे। पंडित रामचतुर मल्लिक क्या गाते थे? ध्रुपद गाते थे। 44 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बी, ध्रुपद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन, राग काफी में कितने कोमल स्वर लगते हैं? राग काफी में कितने कोमल स्वर लगते हैं? तो दो लगते हैं। आंसर ए हो जाएगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 46 नंबर क्वेश्चन, कौन कौन से दो लगते हैं? तो ग और नी, बाकी सब क्या है? शुद्ध है। ठीक है, कोमल स्वर दो लगते हैं, नी और ग, बाकी सब शुद्ध। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 46 नंबर क्वेश्चन, एक ताल में कितने विभाग हैं? एक ताल में कितने विभाग हैं? तो छह विभाग है। आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 47 नंबर क्वेश्चन, 47 नंबर क्वेश्चन है, किस राग में चार कोमल स्वर लगते हैं? तो किस राग में चार कोमल स्वर लगते हैं? तो भैरव में लगते हैं, भैरव में। 47 नंबर क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा, भैरव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 48 नंबर क्वेश्चन, राग भैरव का संवादी स्वर क्या है? राग भैरव का संवादी स्वर क्या है? तो रे है। आंसर बी हो जाएगा रे। राग भैरव का संवादी स्वर क्या है? रे। और वादी स्वर क्या हो जाएगा? ध। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
49 नंबर क्वेश्चन है, आरोही क्रम में नी के बाद कौन सा स्वर आता है? तो नी के बाद कौन सा स्वर आता है? तो ध आता है। आंसर डी हो जाएगा। 49 नंबर क्वेश्चन का आंसर डी, ध। अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में कौन सा किसी थाट का नाम नहीं है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, देश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत में कितनी संगीत पद्धतियां हैं? भारत में कितनी संगीत पद्धतियां हैं? क्या आपको पता है कितनी संगीत पद्धतियां हैं? हम्म, तो भारत में संगीत पद्धतियां तीन हैं। आंसर ए हो जाएगा, तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 52 नंबर क्वेश्चन, कर्नाटका संगीत में कितने ताल हैं? कर्नाटका संगीत में कितने ताल हैं? तो सात ताल हैं। आंसर बी हो जाएगा सात। क्वेश्चन नंबर 52 का आंसर बी, सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 53 नंबर क्वेश्चन ये रहा। 53 नंबर क्वेश्चन है, पंडित शिव कुमार शर्मा कौन सा वाद्य बजाते थे? पंडित शिव कुमार शर्मा कौन सा वाद्य बजाते थे? तो वे संतूर बजाते थे। आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, 53 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, संतूर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर किस संगीत घराने के प्रतिनिधि हैं? पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर किस संगीत घराने के प्रतिनिधि हैं? तो किस घराने के प्रतिनिधि हैं? तो ग्वालियर। आंसर डी हो जाएगा, ग्वालियर। ग्वालियर कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। तो 54 नंबर क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा, ग्वालियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में कौन शास्त्रीय संगीत की एक शैली है? निम्न कौन सी शास्त्रीय संगीत की एक शैली है? तो शास्त्रीय संगीत की शैली ठुमरी, ठुमरी भी हो जाएगा, टप्पा भी हो जाएगा, और भी है ध्रुपद, धमर, होरी, चतुरंग, रससागर, तरना, सरगम एक्सेट्रा। तो इसका आंसर जो होगा आप मान लीजिएगा दोनों सही हैं। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 56 नंबर क्वेश्चन।
वाद के कितने वर्गीकरण हैं? तो चार वर्गीकरण है। 56 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, चार। 57 नंबर क्वेश्चन है, पंडित रामचतुर मल्लिक किस घराने से हैं? तो दरभंगा घराने से। आंसर सी हो जाएगा। 57 नंबर क्वेश्चन का answer C, Darbhanga. Next question देखते हैं, सा म की आंदोलन संख्या क्या है? तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा संगीत के सात स्वरों की आंदोलन संख्या। तो पूछ रहा है सा का, सा का आंदोलन संख्या कितना है? तो 240 दिख रहा है आपको। और म का, म का क्या होगा? 320। तो कहाँ आपको दिख रहा है 240 और 320 सी में ये रहा। तो 58 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। 59 नंबर क्वेश्चन है, पंडित सामता प्रसाद का उपनाम क्या है? तो पंडित सामता प्रसाद का उपनाम क्या है? गुदई महाराज। क्या नाम है? गुदई महाराज। ये बनारस घराने के प्रसिद्ध तबला वादक थे। ठीक है, 59 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, गुदई महाराज, तबला वादक थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राग बिलावल में कितने शुद्ध स्वर लगते हैं? राग बिलावल में कितने शुद्ध स्वर लगते हैं? तो कितने स्वर लगते हैं? ई, सात, सात स्वर लगते हैं। आंसर ई हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गीत गोविंद काव्य के रचयिता कौन है? कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा पंडित जयदेव। गीत गोविंद काव्य के रचयिता कौन है? पंडित जयदेव, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 62 नंबर क्वेश्चन, किस गायन शैली के लिए ताल दीपचंदी उपयुक्त है? तो इसका आंसर ये हो जाएगा धमार। इसका आंसर पे मुझे डाउट है थोड़ा, आप चेक कर लीजिएगा एक बार क्या होगा, मतलब धमार ही होगा, एक बार देख लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 63 नंबर क्वेश्चन, पंडित शारंगदेव किस ग्रंथ के रचयिता है? पंडित शारंगदेव किस ग्रंथ के रचयिता है?
तो संगीत रत्नाकर। आंसर बी हो जाएगा। 63 नंबर क्वेश्चन का आंसर बी, संगीत रत्नाकर। 64 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 64 नंबर क्वेश्चन है, झपताल की किस मात्रा पर तीसरी ताली आती है? झपताल की किस मात्रा पर तीसरी ताली आती है? मुझे पता है इसका आंसर आपको जरूर पता होगा, कमेंट में बता दीजिएगा कि सबको पता चले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का वाद क्या है? पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का वाद क्या है? तो क्या है? बांसुरी। आंसर सी हो जाएगा, बांसुरी। याद रखिएगा हरिप्रसाद चौरसिया का वाद। 65 नंबर क्वेश्चन का आंसर सी, बांसुरी। 66 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 66 नंबर क्वेश्चन है, किस राग में शुद्ध तथा कोमल दोनों निषाद लगते हैं? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। 66 नंबर क्वेश्चन का आंसर इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राग विहाग का थाट क्या है? राग विहाग का थाट क्या है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, बिलावल। 68 नंबर क्वेश्चन का answer A, Bilawal. 69 number question देखते हैं, Bihar की सब प्रसिद्ध लोक गायिका कौन है? कौन है? तो विदुषी शारदा सिन्हा या विदुषी किशोरी, जो भी है। आंसर बी भी हो सकता है इसका आंसर, देख लीजिएगा एक बार, कंफर्म मैं नहीं हूँ, इस पे भी डाउट है। इसका आंसर सी होना चाहिए, पर एक बार देख लीजिएगा। बड़े उस्ताद अली खां का घराना कौन सा है? तो पटियाला। आंसर बी हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन का आंसर बी। तो।